VK Mishra present. हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। मैं pandit Vijay Mishra. आइए आज भगवान गणेश के संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ करते हैं, जिसके की पाठ श्रवण मात्र से जो इन भगवान गणेश के बारह नामों का जो भी पुरुष स्मरण करता है, मध्याह्न काल, सायकाल और सुबह के समय, तीनों समय में जो भी इन गणेश स्तोत्र का पाठ करता है, उन्हें भगवान गणेश की कृपा से किसी प्रकार के विघ्न का भय नहीं रहता। इस प्रकार का स्मरण सब प्रकार की सिद्धियां प्रदान करने वाली है। इससे विद्या जो भी चाहने वाले हैं उन्हें विद्या की प्राप्ति होती है, धन चाहने वाले को धन की प्राप्ति होती है, पुत्र चाहने वाले को पुत्र की प्राप्ति होती है तथा मोक्ष चाहने वाले को मोक्ष की प्राप्ति होती है। इन गणपति स्तोत्र का पाठ करे तो छह माह में इच्छित फल प्राप्त हो जाता है तथा एक वर्ष में पूर्ण सिद्धि प्राप्त हो जाती है। इसमें किसी भी प्रकार का संदेह नहीं। जो पुरुष इसे लिखकर आठ ब्राह्मणों को समर्पण करते हैं उन्हें गणेश जी की कृपा से सब प्रकार की सुखों की प्राप्ति होती है और विद्या की प्राप्ति होती है। भगवान गणेश के संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ करे। बोलिए प्रेम से गणेश भगवान की जय। अथ नारद उवाच। प्रणम्य शिरसा देवं गौरीपुत्रं विनायकं भक्तावासं स्मरेन्नित्य मायुहि कामार्थ सिद्धये। प्रथमं वक्रतुण्डं च एकदन्तं द्वितीयकं तृतीयं कृष्णपिङ्गाक्षं गजवक्त्रं चतुर्थकं लंबोदरं पंचमं च षष्ठं विकटमेव च सप्तं विघ्नराजं च धूम्रवर्णं तथाष्टकं नवमं भालचन्द्रं च दशमं तु विनायकम् एकादशं गणपतिं द्वादशं तु गजाननं द्वादशैतानि नामानि त्रिसिद्ध्यं यः पठेन्नरः न च विघ्नभयं तस्य सर्वसिद्धिकरं प्रभो। विद्यार्थी लभते विद्यां, धनार्थी लभते धनं, पुत्रार्थी लभते पुत्रान्, मोक्षार्थी लभते गतिं। जपे गणपति स्तोत्रं खडभिर्मासः फलं लभेत, संवत्सरेण सिद्धिं च लभते नात्र संशयः। अष्टाभ्यो ब्राह्मणेभ्यश्च लिखित्वा यः समर्पयेत् तस्य विद्या भवेत्सर्वा गणेशस्य प्रसादतः। श्री नारद पुराणे संकटनाशन गणेश स्तोत्रम संपूर्ण।
जो भी भक्त भगवान गणेश के इस Sankat nashan Ganesh stotra का पाठ करते हैं, उन्हें हर प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है।